इस शरीर को जैसा तुम ढालो वैसे ढ़ल जाता है इस जो मांस मचली खाते हैं लोग, अंडा मुर्गी कुकरी खाते हैं लोग इन्होंने अपनी जीवा को वही स्वाद लेने के लिए तैयार कर लिया कि मचली का टुकण जब मुँँ में दबा कर दातों से चबाते हैं तो उसकी जो कचाहट का टेस्ट है फिर वो आदत पकड़ती है जीवा फिर भार भार मचली खाने का मन होता है और मचली में है क्या? एक तरफ तुम कहते हो कि कंकं में राम है और जर्रे जर्रे में खुदा है और दूसरी तलफ बक्रा काट कर खा रहे है भेशा मुरुगा खा रहे है गाए घोड़ा गधा खा रहे है चिम गोदर और साप खा रहे है कई ऐसे देश हैं वरड के अंदर जिन देशों में कोई चीज़ छोड़ते ही नहीं सब चीज़ खाते कीड़े मकोड़ों को भी खाते खाने के नाम पर तो पूरा देश बहुत आगे कितने लोग तो रोट का भी पैसा खा जाते पुलिया खा जाते, इस्कूल की बिल्डिंग खा जाते रेलवे की पटरी का पैसा खा जाते है और कितने लोग सोचाले, केंदर सरकार की और से जो सोचाले बनते हैं उसमें से भी खा लेते हैं खेर बड़ा सोभाग है जो सोचाले का पैसा खाते हैं लेटरीन का पैसा खाते हैं, वहां तक तो कोई बात नहीं कभी अगर और प्रगती किया तो लेटरिन भी खा गए तो क्या होगा कितना खाओगा वह ये मांस मचली जी और जी ने दो काफार बोला रखो जो लोग बासी रोटी खाते हैं उनको ताजी रोटी में स्वाद ही नहीं आता और जिनोंने बासी रोटी कभी नहीं खाई उनको जरा सा ठंडी रोटी खाने को दे दो तो रोटी तो ठंडी है पर उनका दिमाग गरम हो जाता है तुरंद गुश्चा जाती है अरे ये क्या तुमने सब रोटी दे दिया बासी सड़ी ही रोटी है गरम गरम होना चाहिए फुल का और जितनी गरम रोटी होगी उतना वे ज़्यादा ठंडे रहे रहे और रोटी ठंडी है तो वो गरम हो जाए बड़ा मुश्किल भी से आदत ने पकड़ गा और बाशी रोटी खाने से शुगर की बीमारी कंट्रोल होती है बाशी रोटी खाने से बीपी कंट्रोल रहता है अब बाशी रोटी खाने से आपकी बुद्धी भी कुशाग्रह होती है इसलिए बाशी रोटी खालो और बाशी रोटी खाने से घर की इस्त्रियों को भी आराम रहता है चूला नहीं जलाना पड़े खालो बासी माधो लाली खुश रहो जाओ और बासी और ताजी में ज़्यादा फर्क नहीं है बिश्कुट खाते हो बासी नहीं तो क्या है नमकीन खाते हो मिक्चर बासी नहीं तो क्या है हल्दी राम का मीठा बीका नेरी मीठा आता है पेकिंग में सौन पापड़ी बासी नहीं तो क्या है ये कपड़े पहनते हैं ये बासी नहीं तो क्या है छे महिने पहले फेक्टरी में कपड़ा बना इस्टोर में रखा रहा फिर दुकान में रखा रहा बासी नहीं हो गया छे में और फिर पहन रहे गाड़ियां भी तो बासी है एक साल पहले बनी है अब आई है सोरूम से खरीद रहे एक साल बाद तो एक साल बासी हो गई तो बासी कोई बुरा नहीं है बीस साल पहले सडक बनी थी उस पर चल रहे हो भी तो बासी है इसलिए बासी खराब नहीं है तुमारी वाइब भी तो बासी है चालिस साल पहले बिवा हुआ था अब तक तो बासी हो गई पती भी बासी है ये सब बासी लोग बैठे होई है थोड़ा भोजन भी बासी अगर स चावल साम को बच जाता है बंडारा में शंत लोग सुवे उसको फिर से कढ़ाई में चोक कर और फिर से खा लेते हैं मुझे बड़ी खुशी होती है कि जो अन्न का सुद्प्योग करता है वो कभी भूखा नहीं सोता है जो अन्न को फेकता है उसकी जिंदगी में कुछ दिन ऐसे आते हैं जब उसको भूख लगती है तो खाने को नहीं बिलता है इसलिए अन्न का आपमान नहीं करना चाहिए अन्न तो उतना ही लीजिए जितना भूख है यहां बंडारा चल रहा है फेकने वाले लोग पतल में ज्यादा ले लिया फिर खा नहीं पाए फिर लपेट के बाहर फेक दिया बहुत पाप लगेगा बंडारा खाने से बहुत पुन्य मिलता है लेकिन बंडारे की रोटी और बंडारे की पुड़ी और चावल और दाल फेकने से वो पुन्य छीड हो जाता है मानलिया सब ने एक एक पुड़ी फेक दी दस हजार लोगों ने तो दस हजार पुड़ी फेकी गई और एक आदमी मानलिया चार पुड़ी खाता है तो दस हजार पुड़ी में कितने धाई हज़ार लोग खाएंगे, धाई हज़ार लोगों के खाने भर की पुड़ी तुमने फैका है तो इसका पाक तो लगे गई इसलिए अनन को देवता कहा गया है अनन को ब्रम्ह कहा अनन को फैकना नहीं जाएंगे, खराब नहीं करना और चानक किन तो यहां तक लिख दिया है जिसके घर में मुर्खों का सम्मान नहीं होता है जिसके घर में अन्न का अपमान नहीं होता है और जिसके घर में पती पतनी में जगड़ा नहीं होता है वो इस घर में लच्छमी हमेशा निवास करती है कभी गरीबी और धरीद्र नहीं आता इसलिए पती पत्नी जगड़ा न किया करो गम खालिया करो जो पती कुछ बोलने लग जाए उसका जवाब मत तो बात ना लड़ाओ किसे बात लड़ा रही हो तुम अपने पती से किसकी बात काट रही तुम अपने पती की किसे टकर ले रही हो अपने पती से ये कौन बुध्यमानी है आपका पती है आपका पती अगर हार गया तो वो हार तुम्हारी है वो आपका पती जीत गया वो जीत तुम्हारी है आपके पती का फाइदा भी पत्नी का ही है और आपके पती का नुक्सान भी पत्नी का नुक्सान है इसलिए पती को हराने की कोशिश मत करो पती को जीतने दो वो जीत भी तो आपकी ही है क्योंकि पती भी तो आपका और आपकी पत्नी कभी कुछ जिद कर देती है उसको सांती से बता दो ठीक है जैसा तुम बोलती है ऐसे हो जाएगा जाओ दो खुश रहो आपकी वाइफ यदी कहे कि मैं माई के जाना चाहती हो रोकना मत बुद्धिमान पती बनी तुरंत उसको पैसे दे दो हजार दो हजार सामान बांद दो गाड़े में बिठा के छोड दो दस दिन फोन मत करो मॉबाइल मत करो गेरहे दिन उसका फोन आ जाएगा कि मैं आना चाहती है तो तुम ये कह दो आईए आपका घर है लेकिन बहुत दिन बात गई हो दस दिन और रह लो अपने माता पिता के पास शारत दिमाग ठेकाने आ जाएगा दोगारा जिंदगी में कान पकड़ लेगी कभी नहीं जाने का नाप लोगी लेकिन तुम्हें तजरुबा नहीं है जब वो जाने को बोलती है तो तुम कहे तो नहीं जाने दूँगा रुको भी तो वो समझ जाती है कि अब जाने की नाम पर उसको तड़भाया जा सकता है बार बार कहेगी जा जाओंगी जाओंगी जाने दो और लेने मत जाओ आने दो जब आये तो भी कहो आ गई तो अच्छा है दो चार दिन और रह लेती तो भी ठीट था चल जाता है खिचड़ी बना कर खा लो और किशी पडोश की कोई बूढी महिला को सव रुपिय रोज दे दो बेतन दो टाइम भोजन बनाएगी तीन टाइम जाड़ू लगाएगी सब बरतन माजधो के रख देगी सव रुपिय फेंको तमासा देखो साम को अपने घर चली जाएगी कुंडी बंद करो अराम से सो ग लेकिन बुद्ध्यमान इस्तरी बनो जादा दिन अपने सस्राल को छोड़ कर माएके मत जाओ अन्य था आपका पती अगर नौकरानी है तो नौकरानी के साथ अगर शेट हो गया तो तुमारे लिए हैरानी बन जाएगी नौकरानी को घर में इंट्री मत होने दो क्योंकि क्योंकि नरो नारी का मन बड़ा चंचल होता फिशलने वाला होता है और जीस चीज को मनश प्राप्त कर लेता है उसका रस खतम हो जाता है और जो चीज इसको नहीं प्राप्त होई है उसमें इसको रस दिखाई देता है जो गाड़ी तुमको मिल गई है अब उस गाड़ी म बन गई है उसमें अब तुमको कोई रस नहीं है लेकिन जो इस तरी दूसरी कोई निकलती है उसमें तुमें रस दिखाई देता है दूसरा पुरुष निकलता उसमें रस दिखाई देता है और वो पुरुष और वो इस तरी जिसमें रस दिख रहा वही अगर तुम्हारा पत इसकी कहानी है तो उस भेंस को जो किसान पाल रहा था उसके पास में पचास बीगे गन्ना था और गन्ने में घास थी वर्षा करी तो भेंस को ले जाकर गन्ने में छोड़ दिया कि अपना गन्ना अपनी भेंस अपनी घास खुब खाये साम को दूद देगी किसी से जंजट न भेंस को पचास बीगे के प्लाट के गन्य में छोड़ा भेंस तो भेंस उसने सोचा अरे इतनी हरी भरी घास तो थोड़ा आगे बढ़ू और आगे बढ़ी पांच मिनट में पचास बीगे गन्य को क्रास करके दूसरे के गन्यम चली गए दूसरे के गन्य का मालिक आया डंडा लेकर बोला तुमारी भेंस मेरे गन्य में तो उसने का भगवान बचाए भेंस से पचास बीगे का बड़ा प्लाट और उस गन्य की घास चरने के लिए इसको स्वतंद्र छोड़ा गया और ये अपने गन्य को छोड़कर अपनी घास को चोड़कर इतना जल्दी कास करके निकल गई दूसरे गन्य खेत में तुम्हारा मन भी भैंस जैसा है जो मिला है उसका तुमानन्द लेते नहीं हो जो दूसरे का है उसमें लल्चाते रहते हो ये भैंस बनना छोड़ दो ये आँखों देखी घटला है बच्पन में मैंने देखा था बच्पन में देखा था वो कहान याज याद आती है मेरे मन में बसो मेरे तन में बसो हम जहां रहे तुम वहां रहो मेरे मन में बसो मेरे तन में बसो हम जहां रहे तुम वहां बसो मेरे मन में बसो मेरे तन में बसो हम जहां रहे तुम वहां बसो मेरे मन में बसो मेरे तन में बसो हम जहां रहे तुम वहां बसो बोलिए सद्गुरु भगवान की जै बहुत आनंदा रहा है थोड़ा और समझना बिद्यार्थी जीवन एक साधना का समय है त्याग का समय है और जब तुमारे अंदर त्याग की छमता आ जाती है अब कुछ देखने का मन नहीं नहीं देखन की चाह है नहीं सुंगन की चाह है नहीं मिलने के चाह है केवल तन निर्वाः बेग्ञानी कौन बनता है जो अपने मन को नियंतरित करता है और शक्तियों को नियंतरित करके देखो तो तुमारी जिंदगी में चमतकार क्या होता है जब महिलाएं भोजन बनाती है किशी भगवना में पतेली में जब दाल को चड़ाती है एक घंटेक तक आग जलाती रहती दाल नहीं पकती है और वही दाल वही पाली वही महिला वही किचन वही चूला जब कूकर में दाल को डाल देती है पाँच मिनट के बाद पहरी शीटी बच जाती है कि आधी दाल पक चुकी है आठ मिनट के बाद दूसरी शीटी बचती है कि पूरी दाल पक चुकी है और तीसरी शीटी जब बचती है तुरंतो महिला दाल को अतार लेती है कि अब बिल्कुल फाइनल कम्प्लेट हो गए जो दाल एक घंटे तक नहीं पकती है चूले पर पतेली में भगोना में गंजी में वही दाल कूकर में पास से दस मिनट में पक जाती है कारण क्या है पतेली में इस्टीम कंट्रोल नहीं है और कूकर में इस्टीम कंट्रोल है तो एक घंटे में होने माला कार दस मिनट में हो जाता है अगर आपने अपने मन की इस्टीम को कंट्रोल किया है इंद्रियों की इस्टीम को कंट्रोल किया है तो याद रखना दस जिन्दगी में होने माला कार एक जिन्दगी में करके तुम दिखा दो सबसे पहले अपनी दृष्टी कंट्रोल करो दृष्टी फिर श्रवन को कंट्रोल करो कानों को और उसके बाद तुम अपनी बाणी को कंट्रोल करो कि बोलना क्या है जीवा को कंट्रोल करो खाना क्या है और उसके बाद अपने पेरों को कंट्रोल करो जाना किस राह पर फिर हाथों को कंट्रोल करो इन हाथों से करना क्या है क्या नहीं करना है और फिर अपने धिमाग बुद्धी को कंट्रोल करो इस बुद्धी से सोचना क्या याद क्या करना है और यदि ये सब कंट्रोल करने की छमता तुम्हारे पास में आ गई तो एक बात याद रखना जो आज तक चालिस साल में तुम नहीं पा सके वो चार साल में पा जाओगी कंट्रोल करके देखो तो बहुत से लोग कहते हमको कुछ याद ही नहीं होता है और मैं कहता हूँ मुझे तो तीन मिनट में इस लोग याद हो जाता है एक मिनट में चौपाई डेड़ मिनट में दोहा तीन मिनट में इस लोग संसकरत का फट्ट से रिड़ी नियंत्रन एक आग्रता Concentrate of mind In life to success जिन्दगी को success बनाना है Concentrate हो न सीखो और सब के पास में एक आगरता है जिस समय क्रिकेट खेलने वाले खिलाड़ी क्रिकेट खेलते हैं तो कितना अपने को Concentrate करते हैं एक आगर करते हैं हर समय ध्यान गेंद पर रहता होंगा और फिर वही खिलाड़ी सचिन तेंदुल कर बनता है वही खिलाड़ी एक नमबर पर आता है अरजुन से पूछा गया तुमको क्या दिख रहा है उसने कहा कि मुझे मचली की आँख दिख रहे अन्यराजकुमारों से पूछा गया तुझे क्या दिख रहा है उसने का मचली दिख रहे हैं जबूदे के लज्ष धिक देना चाहिए यह हाई लच्ष के विपरीट इना दए लच्ष की अत्रक्त कुछ दिखाई दा तमारे जीवन का लच्ष क्या है जवानी भी परमानेंट नहीं मिली तोड़े दिन का दूफान है ये 42 साल की उम्र के बाद जमानी ढलना शुरू हो जाती है 42 49 साल की उम्र के बाद जमानी का जोस दर जाता है 56 साल की उम्र में बुड़ापा में तुम प्रवेश होते हो और याद रखना त्रिश्ट साल की उम्र में तुम ऐसास करते हो कि मैं बूढ़ा होने लगा और शत्तर साल की उम्र के बाद तुम याद करते हो और मैं मर जाओंगा मरोगे तुम बचोगे नहीं बचने का कोई उपाई भी नहीं और मैं तो ऐसा मंत्र मारता हूँ कि सब जल्दी मर जाओं और मैं भी जल्दी मर जाओं जन्जट खतम हो जाए हर साल मक्का बोना खोदना लगाना छुट्टी मिल जाए बस मरो तो ऐसा मरो कि बासना को मार कर मरो कर्मों की निर्जरा करके मरो रहशा मरो जैसे रात में तारे दिखाई देते हैं लेकिन सूरी के उदे होते ही तारे नहीं दिखाई देते हैं ऐसे ही तुमारे अंदर ज्ञान का सूरी उदे हो जाए ताकि दुबारा ये करमों के टिम्टिम आते ही तारे दिखाई ही न दे और तुम्हारा जनम ही ना हो मौच प्राप्थ हो